हेलो फ्रेंस वेलकम टू मंजु नीटिंग चैनल फ्रेंस आज मैं आपके लिए यह दिखिए कितना सुंदर डिजाइन लेकर आई हूं इसे बनाना बिल्कुल आसान है फ्रेंस देखने में जितना सुंदर लग रहा है बनाने में उतना ही आसान है यह front side से कुछ ऐसे नज़र आ रहा है और back side से यह देखिए back side से यह ऐसे नज़र आएगा इसको बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो 6 के मर्टिपर से आप फंदे लेंगे एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे दो फंदे आप एस्टिच के लिए लेंगे तो आपका डिजाइन बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आ जाएगा आप उसी हिसाफ से फंदे डालें 6-6 फंदों के हिसाफ से डालें 1 फंद एक्स्ट्रा 2 फंदे साइड के लिए आप डालेंगे तो ये डिजाइन बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आ जाएगा इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डालो बच्चों के स्वेटर, बड़ों के स्वेटर जैंट्स, लेडिज इसकी जैकेट बना लें कुछ भी बना सकते हैं हार एक प्रोजेक्ट पे ये बहुत सुन्दर लगेगा इसे बना के जरूर ट्राय करना मैं आपको पूरा बोल बोल के बताती जाओंगे आप मेरे साथ साथ बनाते जाना बिल्कुल आसानी से बनता जाएगा तो चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं इसको आप किसी भी कलर में बना लेंगे तो ये डिजाइन, लाइट, डाक, किसी भी कलर में बना लेंगे यह बहुत सुंदर लगेगा सबसे पहले आप फंदेर डालके यह दिखें मैंने ऐसा बॉर्डर बनाया आप भी ऐसा ही बॉर्डर बनाना क्योंकि बीच-बीच में यह बॉर्डर आएगा तो यह मैचिंग मैचिंग अच्छा लगेगा तो आप भी पहले फंदे डालके ये बाला बॉर्डर बना ले उसके बाद डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो चले इसे बनाना स्टार्ट करते हैं कैसे बनाना है पहला फंदा सीधा बनाएंगे एक उल्टा एक सीधा आप भी मेरे साथ साथ ही बना रहे होंगे मैं पूरा बोलती जाओंगी आप बनाते जाना बिलकुल असानी से बन जाएगा ये डिजाइन कोई मुश्किल नहीं आएगी मेरे साथ साथ बनाते जाओ सेकंड रो सीधा जो उल्टा नजरा रहा है वो उल्टा जो सीधा नजरा रहा है वो सीधा ऐसे ही बनाते जाओ यह हमारी सेकंड रो है थर्ड रो फिर से वैसे ही जो उल्टा नजरा रहा है उसे उल्टा बनाएंगे जो सीधा नजरा रहा है उसे सीधा बनाएंगे ऐसे ही बनाते जाओ बनात्रों बनात्रों पुर्टों पुर्टों एड़ कि एड़ कि एड़ कि एड़ कर दो एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा ऐसे ही मेरे साथ साथ बनाते जाओ एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा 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 एक उल्ट यह दिखें, 6th row, 7th row, 8th row तक हमें ऐसे बनाना है, 8th lie, बॉर्डर की ऐसे बना लेंगे पहले, 8th row, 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 8th row मारेट देखिए friends 8th row बनाके हमने ऐसे complete कर ली आपने भी कर ली होगी यह देखिए अब क्या करेंगे यह उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे अब क्या करेंगे यह पीछे वाल फंदा जो उल्टा पीछे वली साइड से आगे लाएंगे आगे लाएंगे और आगे से ये वाला सीधा इदर लेके आएंगे इस फंदे को भी उल्टा बना लेंगे इस फंदे को सीधा बनाएंगे साथ वाला सीधा फंदा है इसे सीधा बनाएंगे अब फिर से इस फंदे को आगे की तरफ से इस साइड पे लाएंगे और उल्टे फंदे को दूसरी साइड पे लेके जाएंगे ये देखे तीनों सीधे आगे इधर उल्टा बनाएंगे ये नेक्स्ट फंदा भी उल्टा है तो इसे भी उल्टा बना लेंगे अब फिर से इस फंदे को इधर लेके जाएंगे आगे की तरफ से और पिछे की तरफ से उल्टे फंदे को आगे लाएंगे इसे भी उल्टा बना लेंगे तीन उल्टे आगे सीधा बनाया नेक्स वाला भी सीधा है इसे भी सीधा बनाया इस सीधे को भी आगे लाएंगे और उल्टे फंदे को पीछे की तरफ से दूसरी साइड पे लेके जाएंगे यह देखिए तीन सीधे तीन उल्टे तीन सीधे तीन उल्टे आगे लास्ट में दो उल्टे आगे एक फंदा सीधा अब उल्टी रो में क्या करेंगे उल्टी रो में जो सीधे नज़र आ रहे हैं उन्हें सीधा बना लेंगे ये दो फंदे सीधे नज़र आ रहे हैं अब ये तीन फंदे उल्टे नज़र आ रहे हैं तो इन्हें उल्टा बना लेंगे यह तीन फंदे सीधे नज़र आ रहे हैं, इन्हें सीधा बना लेंगे, यह तीन फंदे उल्टे नज़र आ रहे हैं, इन्हें उल्टा बनाएंगे, यह दो फंदे सीधे नज़र आ रहे हैं, इन्हें सीधा बनाएंगे, लास्ट वाला उल्टा बनाएंगे, यह दिखिए, ती 3 सीधे 3 उल्टे 3 सीधे 3 उल्टे लास्ट में 2 उल्टे आगे अब क्या करेंगे यह उल्टे फंदे उल्टे ही बनाएंगे अब ये वाला तीसरे वाला फंदा ऐसे इन दोनों के उपर से आगे वाले दोनों के उपर से निकालेंगे और एक सीधा बनाया जाली बनाई इस फंदे को भी सीधा बना लेंगे जो उल्टे तीन फंदे हैं उन्हें उल्टा ही बनाएंगे फिर से बैसे ही करेंगे, तीसरे वाला फंदा उठाкой इनदेनों के उपर से निकाल लेंगे ये दिखिए अब इस वंदे को सीधा बनाएंगे, एक जाली डालेंगे, फिर से इसे सीधा बना लेंगे दो फंदे जो उल्टे नजर आ रहे हैं, उल्टा बनाएंगे लास्ट वाला फंदा सीधा बना लेंगे फिर से ध्यान से देखिए पहला फंदा स्किप करेंगे आगे दो फंदे सीधे नजर आ रहे हैं इन्हें सीधा बना लेंगे ये तीन फंदे उल्टे बना लेंगे जाली वाला फंदा भी और दोनों साइड वाले फंदे भी ये तीनों उल्टे बनेंगे ये तीन सीधे बनेंगे ये तीन उल्टे बनेंगे दो फंदे सीधे लास्ट वाला उल्टा ये देखिए आप क्या करेंगे अब उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे दोनों ये तीन फंदे सीधे बनाएंगे ये तीन फंदे उल्टे ऐसे ही बनाएंगे अगर आपको मेरे सिखाने का तरिका अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें ज्यादा से ज्यादा आपने फ्रेंड में शियर किया करें बेल आइकन ज्रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प यह तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे, तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, लास्ट वाला उल्टा, यह देखिए, सुन्दर लग रहा है, बना हुआ, फिर से पहला फंदा स्किप करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, अब फिर से यह वाला तीसरा फंदा उठाके इसके दोनों के उपर से निकाल लेंगे, पहला फंदा सीधा, फिर से जाली बनाएंगे, फिर से इसे सीधा बना लेंगे, तीन फंदे बीच में जो उल्ट से निकाल लेंगे, पहला फंदा सीधा, जाली डालेंगे, फिर से फंदा सीधा, यह जो उपर से हमने फंदा क्रोस किया था, एक गटाया था, यहां पे जाली बना के, वही फंदा यहां पे बढ़ा लिया, इसलिए फंदे पूरे बराबर चलते जाएंगे, कोई भी काम नहीं यह तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, लास्ट वाला उल्टा, यह दिखे, अब ध्याम से देखना, अब क्या करेंगे? पहला फंदा उल्टा, अब फिर फंदों की अदला बदली करेंगे, अब यह वाला सीधा फंदा हम आगे से इधर लेके आएंगे, और उल्टा फंदा पीछे ले जाएंगे, सीधा बनाया, जो उल्टा इधर लाए थे उसे उल्टा बनाया, धागा पीछे किया, यह जाली वा दूसरी साइड लेके जाएंगे इसे उल्टा बनाएंगे धगा पीछे करेंगे इस फंदे को सीधा बनाएंगे फिर से धगा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को उल्टा बना लेंगे धगा पीछे करेंगे इस फंदे को सीधे को आगे लेके आएंगे और उल्टे फंदे को बनाया धगा अपनी तरफ इसे उल्टा बनाएंगे धगा पीछे इसे सीधा बनाएंगे धगा अपनी तरफ इस सीधे को इधर लेके जाएंगे और इस उल्टे को पीछे की तरफ से आगे लाएंगे और इसे उल्टा बनाएंगे, इस फंदे को सीधा बनाएंगे, इस फंदे को उल्टा बनाएंगे, ये देखिए, अब उल्टी रो में जो फंदा जैसे नजर आ रहा है, जो सीधा नजर आ रहा है, उसे सीधा बनाएंगे, जो उल्टा नजर आ रहा है, उसे उल्टा पूरी रो में हमें ऐसे ही करना है जो सीधा नज़र आएगा उसे सीधा बनाएंगे जो उल्टा नज़र आ रहा है उसे उल्टा बना लेंगे पूरी रो कंप्लीट कर ली दिखें फ्रेंड्स ये ऐसे बनता जाएगा फुल प्रोजेक्ट पे ये ऐसे बनता जाएगा जैसे हमने यहां तक बना लिया है यहां तक हमने बना के कंप्लीट कर लिया आगे यहां पे जो एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा बनाया हुआ है यहां पे मैंने एट रो बना के कंप्लीट की है आठ सलाई बनाई है यहाँ पे एक सीधा एक उल्टा करके अगर आपने गैप थोड़ा कम रखना है तो 6 रो बना सकते है छे सलाई ऐसे बना लें बॉर्डर जैसी उसके बाद फिर से यही डिजाइन यहाँ से स्टार्ट होगा आपका जैसे इच्छा है अगर यहाँ पे इतना ही गैप रखना है तो 8 सलाई बनाएं अगर कम रखना है तो 6 रो कम्प्लीट करें तो उसके बाद डिजाइन स्टार्ट करें डिजाइन ऐसे ही चलता जाएगा जैसे जैसे आप बनाते जाओगे डिजाइन बढ़ता जाएगा देखने में देखिए कितना सुन्दर लग रहा है आप इसे बना के जरूर ट्राइ करना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना थेंक्यू फो यो टाइम आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ